हेलो फ्रेंड्स वेलकम बैक तो मैं चैनल ट्रिपल के कशिश की कहानिया तो आज मैं आपको बनाने सिखाने जारी हूँ मटव मश्रूम की बिल्कुल सिंपल सी रेसिपी जो आप बनाएंगे तो टेस्ट में वो बनेगी बहुत ही लाजवाब और ये रेसिपी जो है मैंने अपनी मम्मी के घर गई थी तब बनाई थी तो मैं पोस्ट इससे अभी थोड़ा लेट कर रही हूँ सो चलिए स्टार्ट करते हैं इससे बनाना आपको दिखा रही हूँ कि मेरी प्यार इसी भतीजी जो है वो मेरी हेल्प कर रही है आटा लगाने में इसने मुझे बोला कि बुआ मुझे दे दो मैं आटा लगा लूँगी तो यह देखिए हमारे घर के बच्चे जो है हमें कितनी हेल्प करते हैं और वो तिल्लू देखो मज़े से देख रही है पानी पी रही है तो आटा जो है आज रिष्टी कल्याणी लगा रही है और इसकी हाथ की रोटिया हम खाएंगे फट से भी मचल उट्ड ठाइब, अ ककज़र, क्रशन बनाई जर्ट जीरक्लाप, इसकी रिएथी बस्तोर मतुत पाइब तूर थोलो मिं लोटात, न साथिका टाइब, जीरक्लाप, बढ़िग, यह करें भी त्यस子 काइब, भी कज़र, बसक्त बजीन कर ब्लाक तो अब इस टाइम पर मैने कसूरी मेती डाले एक बटन में जो है मैं ऑईल डालगी और अब उसमें जैसे वह गरम होता है मैं इसमें डाल दूंगी यह बारिक चॉप्ड प्यास तोड़ा सा जीरा श्ञास को हम ने इस तरह से ब्राउन कर लिया है उसके बाद मैं ये अद्रक लसन हरी मिर्ची का पेस्ट जो है इसमें एड़ कर दूँगी अब जो है इसमे माइट एक नची मंचले, जैसे कि लाल मिर्ची है, हल्दी पौडर है और द्धनिया पौडर है में इसमें आड कर दूगी, भाट में एक करते हम पानी ताकि मेरे मंचले धले ना ऑट यह देखिए यह मेरे मасाला अच्छे भुन गया है तोर दाने के अबेज़ पानी डाल डालके उसे बुना है transformed और इसमें मैं डाल़ूँगी ग्रेवे al‌टोस तोरी ये मैं एक सेब्स करहें जब आपके पास फ्रेश हो तो आप फ्रेश कर सकते हैं में पास फ्रोजन है तो मैं फ्रोजन यूज कर रहे हूं और मुत्र को हलका सा बुनने के बाद मैं डर्दरा सा पीस लिया है यह मैं अट कर दोगी और यह मश्रूम जो है अब इस ग्रेवी में बुनने के टाइम पर हरादनिया एड़ कर दूँगी ताकि हरादनिया का भी अच्छा सा फ्लेवर इसमें आ जाए अब मैं जो है इसमें हलका सा नमक एड़ कर दूँगी मेरे टेस्ट के अकॉर्डिंग तो यह देखिए कितनी मस्क मेरी सबजी ओईल रिलीस कर लिया है अब जो है मैं इसमें घर की मलाई और घर का मकषन यह दोनों मिक्स करके मैं इसमें आड़ कर देती हूँ तो यह देखिए सबजी कितनी प्यारी लग रही है और मेरी मम्मी को जो है हर चीज में काजू डालने का बहुत शौक है तो मुझे काजू देके नहीं है कि इस सबजी में काजू डालो तो वैसे तो मैं आड़ नहीं करती हूँ बट ममी की डिमांड पर मैं इसमें यह काजू डाल कर रही हूँ अब इसमें हलका सा पानी आगर आपको ग्रेवी ठाइट रखनी है तो thank you मैं अब इसको थोड़ा वह तो मीडियर बन करें ग्रम पानी करा कर लिया है और अब में ढ़के इसे सिफ 4-5 मिट通 के लिए पकाने के लिए रख दूँगे सिल पर ये देखिए जबर दस्त मेरी सबजी रेडी हो गई है मटर मश्रूम की ये कितनी मस लग रही है बस इतनी ही ग्रेवी मैं रखूंगी और गैस मैं आफ कर दूँगी और लास में बस मैं से हरे दनी से गार्निश करूंगी तो ये है मटर मटर मश्रूम तो फ्रेंड्स ये जो मटर मश्रूम की सबजी है ये बनती है बहुत स्थादे डिलीशियऊस वह बहुत सिंपल और क्विक रेषिपी है और फटाक से बन जाती है बिना किसी ताम जाम के तो इसे आप जरूर बनाईएगा और आपको क्या करना है मेरे चैनल क लाइक, सब्सक्राइब और शेयर जरूर करना है फ्रेंड्स तो थैंक यू सो मच